प्रधान मंत्री मूदी जवानों की बीच में मौजूद हैं उनको संबोधित कर रहे हैं करगल से ये सी तितना स्वीर है ये एक ऐसी अजस्त्रधारा है जो एक और गगन चुम्बी हिमाले से प्रश्टूटित होती है तो दूसरी और हिंद महा सागर में समाहित होती है अतीत में असीम लप्टे उठी विश्व की कितनी ही लहल हाती सब बताएं रेगिस्तान सी विरान हो गई लेकिन भारत के अस्तित्व की ये सांस्कृति धारा आज भी अविरल है अमर है और मेरे जवानों एक राष्ट कब अमर होता है राष्ट तब अमर होता है जब उसकी सम्तानों को उसके वीर बेटे बेटियों को अपने सामर्थ पर अपने संसाधनों पर परम विश्वास होता है राष्ट तब अमर होता है जब उसके सैनिकों के शीष हिमालय के सिर्ष सिखरों की तरा उतंग होते हैं एक राष्ट तब अमर होता है जब उसके संसाधनों के बारे में कहा जा सके कि चलन्तू गिरियह कामम युगांत पवनाहता है कुछे रपी न चलत्तेव धिरानाम निश्चलाम बना यानि प्रले काल के तुफानों से विशाव परवद भले ही क्योन उखड़ जाए लेकिन आप जैसे धीरों और वीरों के मन अडिग अटल और निश्चल होते हैं इसलिए आपकी भुजाओं को आपकी भुजाओं का सामर्थ हिमाले की दुर्भु उचाईयों को नापता है आपका मनस्वी मन मरुज थलों की मुस्किलों का सभलता से मुकाबला करता है आपके असिम शोर्य के आगे अनंत आकास और असिमित समंदर गुटने टेकते हैं कारगिल का कुरुक्षेत्र भारतिय सेना के इस पराक्रम का बुलन गवाँ बन चुका है ये द्रास ये बटालेक और ये टाइगर हील ये गवाँ हैं कि पहाडों की उचायों पर बैठा दुश्मन भी भारतिय सेना के गगन चुम्बी सास और शोर्य के आगे कैसे बोना बन जाता है जिस देश के सहनिकों का शोर्य इतना अनंत हो उस राष्ट का स्तित्वा अमर और अटल ही होता है साथियों आप सभी सीमा के पहरी देश की रक्षा के मजबुत स्तंब है आप है तबी देश के भीतर देश वासी चैन से रहते हैं निश्चिंत रहते हैं लेकिन ये हर भारत वासी के लिए खुशी की बात है कि देश के सुरक्षा कवच को संपूनता देने के लिए हर भारत वासी पूरी शक्ती लगा रहा है देश सुरक्षित तभी होता है जब बौडर सुरक्षित हो अर्थ वबस्ता ससकत हो और समाज आत्म विस्वास से घराब हो आप भी बौडर पर आज देश की ताकत की खबरे सुनते हैं तो आपका होस्रा दोगुना हो जाता होगा जब देश के लोग स्वच्षता के मिसन से जुड़ते हैं गरीब से गरीब को भी अपना पक्का घर पीने का पानी, बिजली, गैस जैसी सुविधाएं रिकार्ड समय पर मिलती हैं तब हर जवान को भी खर्व होता है दूर कहीं उसके घर में, उसके गाओं में, उसके शैर में सुविधाएं पहुँचती हैं तो सीमा पर उसका सीना भी तन जाता है उसे अच्छा लगता है जब वो देखता है कि कनेक्टिविटी अच्छी हो रही है तो उसका घर पर बात करना भी आसान होता है और छुट्टी पर घर पहुँचना भी आसान बन जाता है साथियो, मुझे पता है जब साथ, आठ, साड के भीतर ही है देश की अर्थववस्ता दस्वे नंबर से पांच नंबर पर पहुची है तो आपका भी माथाद गर्व से उचाफ होता है जब एक तरफ आप जैसे हुआ सीमा को समालते हैं और दूसरी तरफ आपके ही हुआ साथी असी हजार से अधिक स्टार्टप बना देते है नएने इनोवेशन करते है तो आपकी खुशी भी बढ़ जाती है दो दिन पहले ही इसरों ने ब्राड बेंड इंटरनेट का विस्तार करने वाले चतिस सेटलाइट तीन डजन एक साथ लॉंच कर एक नया रिकॉर्ड बनाया है अभी दो दिन पहले अंतरिख में भारत जब अपना सिक्का जमाता है तो कौन मेरा वीज जमान होगा जिसकी चाती चोड़ी न होती हो कुछ माइने पहले जब युक्रेन में लड़ाई छिड़ी तो हमारा प्यारा तिरंगा कैसे बहाँ फसे भारत्यों का सुरक्षा कवच बना यह हम सभी ने देखा दुनिया में आज जिस प्रकार भारत का मान बड़ा है सम्मान बड़ा है दिश्व पटल पर बड़ती भारत की भुविका आज सब के सामने है साथियों आज यह सब कुछ इसलिए हो पा रहा है क्योंकि भारत अपने बाहरी और भीतरी दोनों दुश्वनों के विरुद सबलता के साथ मोर्चा ले रहा है आप सीमा पर कवच बनकर खड़े हैं तो देश के भीतर भी देश के दुश्माओं के घलाप सक्त से सक्त कारिवाई हो रही है आतंगवाद की नक्सलवाद की अतिवाद की जो भी जड़े बीते दसकों में पनपी थी उसको उखाडने का सफल प्रयास देश निरंतर कर रहा है कभी नक्सलवाद देश देश के बहुत बड़े हिस्सों को चपेड में ले लिया था लेकिन आज वो दाइरा लगातार सिमट रहा है आज देश ब्रस्टा चार के खिलाप भी निरनायक युद्ध लड़ रहा है ब्रस्टा चारी चाहे कितना भी ताकतवर क्यों नहो कितना ही ताकतवर क्यों नहो अब वो बच नहीं सकता और बचेगा भी नहीं कुशासन ने लंबे समय तक देश के सामर्फ़कों सीमित रखा हमारे विकास के रास्ते में रोड़े अटकाएं आज सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ हम उन सभी पुरानी कम्यों को तेजी से दूर कर रहे हैं राश्त पहित में आज बड़े से बड़े निर्णे तेजी से किये जाते हैं तेजी से लागू किये जाते हैं चाथियों, तेजी से बदलते हुए समय में टेकनोलोजी के इस दौर में भविश्य के युद्धों का स्वरूप भी बदलने जा रहा है नए दौर में से, नई चनोतियां नए तौर तरीकों और रास रक्षा के बदलती जरुत्तों के हिसाब से आज हम देश की सन्य ताकात को तयार कर रहे है सेना में बड़े रिफोर्म्स बड़े सुधार की जो जरुरत दसकों से मैसूस की जा रही है वो आज जमीन पर उतर रही है हमारी सेनाओं में बहतर तानमेल हो हम हर चनोति के विरुत तेजी से त्वरीच कारवाई कर सके इसके लिए हर सम्मख कदम उठाये जा रहा है इसके लिए सीडियेस जैसे सौंस्तान का निर्मान किया रहा है सीमा पर आधुनिक इंट्रस्रेक्टर का नेट्वर्क तयार किया जा रहा है ताकि आप जैसे हमारे साथियों को अपना कर्तब में निभाने में अधिक सुविधा हो आज देश में अनेक साइनिक स्कूल खोले जा रहे हैं साइनि स्कूलों में साइन ट्रेनिंग संस्तानों को बेटियों के लिए खोल दिया गया है और मुझे गर्म हमें बहुत सारी बेटियों को मेरे साथ में देख रहा हूँ भारत की सेना में बेटियों के आने से हमारी ताकत में बृद्धी होने वाली है ये विश्वास रखिए हमारा सामर्द बढ़ने वाला है साथियों देश की सुरक्षा का सबसे महत्वों पहलू है आत्म निर्वर भारत भारतिये सेनाओं के पास आदुनीव स्वदेशी हत्यार विदेशी हत्यारों पर विदेशी सिस्टिम पर हमानी निर्वरता कम से कम हो इसके लिए तीनों सेनाओं ने आत्म निर्वरता का संकल्प लिया है मैं प्रसुंसा करता हूँ अपने तीनों सेनाओं के जिनोंने ये तै किया है कि चार सो के से भी अधीक रक्षा साजो सामान अब विदेशों से नहीं खरीदे जाएंगे अब एच चार सो हथियार भारत में ही बनेंगे चार सो प्रकार के भारत का सामर्थ बढ़ाएंगे इसका एक और सबसे बड़ा लाब होगा जब भारत का जवान अपने देश में बने हथियारों से लड़ेगा तो उसका विश्वास जरम पर होगा उसके हमले में दुश्बन के लिए सर्प्राइज एलिमेंट भी होगा और दुश्बन का मनोबल कुचलने का साहज भी होगा और मुझे खुशी है कि आज एक तरफ अगर हमारी सेना और हमारी सेना जादा से जादा मेड़ी इंडिया हथियार अपना रही है तो बही सामान्य भारतिय भी लोकल के लिए वोकल हो रहा है और लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए सपने देख करके समय लगा रहा है साथियों आज ब्रह्मोस सुपरस्वनिक मिसाइल से लेकर प्रचन लाइट कॉंबेट हेलिकॉप्टर्स और तेजर्स फाइटर्स जैट्स तक ये रक्षा साजो सामान भारत की शक्ति का परियाय बन रहे हैं आज भारत के पास विशाल समंदर में विपलवी विक्रांत है युद्ध गहराईयों में हुआ तो अरी का अन्त अरियंत है भारत के बांस प्रुत्वी है आकाश है अगर विनास का तंडव है तो शीव का त्रिशूल है पिना का है कितना भी बड़ा कुर्खशेत्र होगा लक्ष भारत का अर्जुन भेदेगा आज भारत अपनी सेना की जुरत तो पूरी कर ही रहा है बलकि रक्षा उपकरोनों का एक बड़ा निर्या तक भी बन रहा है आज भारत अपने मिसाइल डिफेंज सिस्टिम को सजक्त कर रहा है बहीं दूसरी तरफ ड्रोन जैसी आदुनिक और प्रभावी तक्रिक पर भी तेजी से काम कर रहा है भाई और बैनों हम उस परंपरा को मानने वाले है जहां युद्ध को हमने युद्ध को कभी पहला भी कल्प नहीं माना है हमेशा ये हमारा वीर्ता का भी कारण है हमारे संस्कार का भी कारण है कि हमने युद्ध को हमेशा अंतिम विकल्प माना है युद्ध लंका में हुआ हो या फिर कुरुक्षेतर में अंत तक उसको तालने की हर संभव कोशिश हुई है इसलिए हम विश्व सांती के पक्सदर है हम युद्ध के विरोधी हैं लेकिन शांती भी बिना सामर्थ के संभव नहीं होती हमारी सेनाओं के पास सामर्थ भी है रणनीती भी है अगर कोई हमारी तरफ नजर उठा कर देखेगा तो हमारी तीनों सेनाए दुश्मन को उसी की भाशा में मुतोर जवाब देना भी जानती है साथियों देश के सामने हमारी सेनाओं के सामने एक और सोच अब रोध बनकर खड़ी थी ये सोच है गुलामी की मानसिक्ता और देश इस मानसिक्ता से भी छुटकारा पा रहा है लंबे समय तक देश की राज़दानी में राजपत गुलामी का इक प्रतीत था आज वो कर्तगर कर नए भारत के नए विश्वास को बढ़ावा दे रहा है इंडिया गेट के पास जहां कभी गुलामी का प्रतीत था वहां आज नेता जी सुभाज चंद्रबोश की भगव प्रतीत विशाल प्रतिबा हमारे मार्ग दिखा रही है हमारा मार्ग दर्शन कर रही है नेशनल वार मेमोरियल हो राष्ट्रिय पुलिस मार्ग हो राष्ट्र रक्षा के लिए कुछ भी कर गुजरने की प्रेणा देने वाले ये तीर्थ भी नए भारत की पहचान है कुछ समय पहले ही देश्ट ने गुलामी के प्रतीक से भारतिय नव सेना को भी मुक्त किया है नव सेना के द्वच से अब वीर सिवाजी की नव सेना के शावर्य की प्रेणा जुड़ गई है साथियो आज पूरे विश्व की नजर भारत पर है भारत के बढ़ते सामर्थ पर है जब भारत की ताकत बढ़ती है तो शांती की उमीद भी बढ़ती है जब भारत की ताकत बढ़ती है तो सम्रुद्ध की संभावना बढ़ती है जब भारत की ताकत बढ़ती है तो विश्व में एक संतुलन आता है आजहादी का या मृत्काल भारत की इसी ताकत का इसी सामर्थ का साक्षाद साक्षी बनने वाला है इसमें आपकी भूमी का आप सब वीर जमानों की भूमी का बहुत बड़ी भूमी का है क्योंकि आप भारत के गवर्व की शान है तंतिरंगा मंतिरंगा तंतिरंगा मंतिरंगा चाहतिरंगा रहतिरंगा विजय का विश्वाज गरत्ता सीमा से भी सीमा से भी सीना चोड़ा सपनों में संकल्प सुहाता कदम कदम पर दम दिखाता भारत के गवरव की शान तुम्हें देख रहा हर भारतिया गर्व से भर जाता है वीर गाथा गर गर गुंजे नर नारी सब शीष नवाएं सागर से गहरास ने हमारा अपने भी हैं और सपने भी हैं जवानों को अपने लोग भी तो होते हैं आपका भी परिवार होता है आपके सपने भी हैं फिर भी अपने भी हैं और सपने भी हैं देश हित सब क्या सबर पित अब देश के दुस्मन जान गए हैं अब देश के दुस्मन जान गए हैं लोहा तेरा मान गए हैं भारत के गौरों की शान भारत के गौरों की शान तुम्हें देख तुम्हें देख हर भारतिय गर्व से भर जाता है प्रेम की बात चले तो प्रेम की बात चले तो शागर शान तो हो तुम्हें पर देश पर नजर उठी तो फिर भीर बज्र विक्रांत हो तुम्हें एक निडर एक निडर अगनी एक आग हो तुम्हें निर्भय प्रचंद और नाग हो तुम्हें अर्जुन पृत्वी अरिहंत हो तुम्हर अंतिकार का अंत हो तुम्हें तुम यहां तपस्या करते हो तुम यहां तपस्या करते हो वहां देश धन्य हो जाता है भारत के गवरों की शान तुम्हें देख हर भारतिय गर्व से भर जाता है स्वाबिमान से खड़ा हुआ स्वाबिमान से खड़ा हुआ मस्तग हो तुम्हें आस्मा में तेजस की हुंकार हो तुम्हें दुष्मन की आँख में आँख डाल के जो बोले ब्रमोस की अजय ललकार हो तुम्हें है रुणी तुम्हारे हर पलहम यह सत्य देश दहराता है यह सत्य देश दहराता है भारत के गवरों की शान तुम्हें देख हर भारतिय गर्व से भर जाता है एक बात फिर आप सभी को और करगिल के वीरों की एत्तिर से भूमी के हिमानई की गोच से मैं देश और दुनिया में बसे हुए सब भारतियों को मेरे वीर जवानों की करप से मेरे तरफ से दिपावली की अनेक अनेक शुक्तावनाए देता हूँ मेरे साथ पुरी ताकत से भोलिये पूरे हिमालेट में से गुंजानी चाहिए भारत माता की जै भारत माता की ये वंडे रहत माता की ये ऐ और वंदे मात्रम ए गुंजायमान करगिल की हवाओं में नजर आ रहा है सुनाई दे रहा है गुंज है प्रधान मंत्री मोधी पहुँचे हुए हैं जवानों के बीच में और जवानों का होसला अवजाई करते हुए उनके लिए उनके परिवार को उनको धन्यवाद करते हुए क्योंकि जिस तरह से वो हमेशा खड़े रहते हैं देश की रक्षा में देश की सरहदों पर ये बहुत बड़ी बात होती है उन्होंने कहा बॉर्डर पर आरकर आपके साथ दिवाली मनाने का अफसर मिला है देश ब्रश्टाचार के खिलाफ निरनायक चुनाव लड़ रहा है आज देश में सेनिक स्कूल खोले जा रही हैं साथ ही साथ कहा पुर्धान मंत्री ने कि सबसे एहम पहलू है आतन निर्बहर भारत बंना यूक्रीन में तिरंगा ये चलते हैं पुरधान मंत्री मोदी जवानों के बीच में मौझूद है दिवाली का यत्युहार पर मना रही हैं पहले तो जो संबोधन है जवानों को नोने किया और अब ये जरा सुनिये संबते है आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीरे हैं प्रधान मंत्री मोदी की जवानों के बीच में पहले उन्होंने अपना संबोधन दिया और अब ये तस्वीरे जो आई हैं वो तस्वीरे आई हैं जब कारिकरम क्योंकि रखे गई हैं प्रधान मंत्री मोदी के पहुंचने पर तो य तुन्जाइमान, कर्गिल की धर्ती, भारत मा के जैकारों के साथ में, तमाम जवान यहाँ पर मौझूद हैं, और क्यूकि अब तो महिलाएं भी, महिला जवान जो हैं वो भी वहाँ पर मौझूद हैं, उनके भी पोस्टिंग होती हैं, तो वो भी यहाँ पर नज़र आरी, बड़ी सुखद ये तस्वीरें हैं, ये सुखद तस्वीरें इसलिए भी क्योंकि प्रधान मंत्री मूदी हर बार दीपावली जवानों के बीच में मनाते हैं, आठ साल हो चुके हैं, ये नौवा साल है और आप कहा सकते हैं कि लगातार इन नौ सालों में प्रधान मंत्री पहुचे हैं, उन्होंने अपने संबोधन में इस बात को कहा भी कि जवान जो हैं भारत मा की रक्षा के लिए, सरहद की रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं, और इसलिए उनको कोटी-कोटी धनेवाद है, उन्होंने कहा कि आज विश्व में देश का नाम इतना हमारे पास इतनी मिसाइले हैं इतनी सारे अब हतियार हैं साथी साथ जवान जो हैं वो लगातार अवेर होते हैं जागरुक होते हैं ततपर रहते हैं सतर्क रहते हैं और इसलिए हम सुकून से होली दिवाली मना पाते हैं और इसलिए उन्होंने उन्हें धन्यबाद भी किया और साधी साथ अब देखे कारिक्रम में शामिल होने के लिए भी प्रधान मंत्री पहुँचे हैं पहली संबोधन और संबोधन के बाद देखे जब ये कारिक्रम चल रहा था जो गान है भारत माता के गीत चल रहे थे जो राश्टी भक्ती है भक्ती गीत चल रहे थे देश भक्ती के गीत गाय जा रहे थे उस दौरान प्रधान मंत्री उन्हें भी प्रधान मंत्री ने ताली बजा कर उत्साहा वर्दन किया और सभी का उत्साहा वर्दन करते जवानों का उत्साहा वर्दन करते हुए नजर आए दीपावली का पर्व है और दीपावली के पर्व पर अलग अलग जगह की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं CM योगी आदितनाद जन्होंने दीपावली का पर्व मनाया बेहत धूमधान से ये पर्व मनाते हुएं लेकिन उनका तरीका हमेशा की तब से पहले वो भगवान के दर्शन करते हैं और हन्मान गड़ी वो पहुँचे थे रामलला के भी उन्होंने दर्शन किये और उसके बाद ये कहा भी कि अब वो संतों के बीच में रहेंगे दीपावली मनाएंगे और दीपावली का सही सभी को खुशियां बाटी जाएं दीपोटसव का उलास है अटारी वागा बॉडर पर मिठाईयों का आदान प्रदान किया गया बीस एफ और पाकिस्तानी रेंजर्स ने मिठाईयों की एक्सचेंज की है ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं ये वागा बॉडर की एटारी वागा बॉडर की तस्वीरें हैं मिठाईयों का आदान प्रदान करते हुए जवान रेंजर्स के साथ में पाकिस्तानी रेंजर्स और भारती जवानों ने सिना ने ये मिठाई का आदान प्रदान किया है दीपावली का त्योहार है और दीप रेंजर्स को ये मिठाई दी जा रही है और सभी में ये मिठाई बाती जा रही है देखिए कि तस्वीरें जहां मुस्कुरात है और क्यूंकि यही वो पर्व होते हैं जब एक भाई चारा एक खुशी सबके साथ में दुश्मनों के साथ में भी बाती जाती है और वही ये तस आवीर है.